स्वागत है आपका मार्केट एनालिसिस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे निफ्टी एंड बैंक निफ्टी का एनालिसिस, जो कि मंडे ट्रेडिंग सेशंस के लिए हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। और साथ के साथ में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों आ, कुछ स्टॉक्स जो मैंने यहाँ पर फिल्टर आउट किए हुए हैं। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ देख लेते हैं ग्लोबल मार्केट की क्लोजिंग क्या है अभी। ओके, तो एग्जैक्ट निफ्टी को हम यहाँ देखते हैं तो एक देखिए 15,350 यानी ऑलमोस्ट 34 पॉइंट के आसपास प्लस में क्लोजिंग दी हुई है। वहीं अगर नैस्डैक यूएस मार्केट की बात करते हैं तो ऑलमोस्ट 1.43% के आसपास पॉजिटिव में क्लोजिंग दिखाई हुई है। वहीं अगर हम अपने फ्यूचर मार्केट की बात करते हैं तो ये देखिए फ्यूचर ने जो क्लोजिंग दी हुई है 334, तो ऑलमोस्ट अभी हम यहाँ क्या कंसिडर कर सकते हैं कि फ्यूचर के लेवल के हिसाब से अभी यहाँ पर जो लास्ट ग्लोबल मार्केट के सेंटीमेंट्स को देखते हुए हमारा जो ग्लोबल फ्यूचर इंडेक्स जो क्लोज हुआ है वो हुआ है ऑलमोस्ट 334, यानी कि क्लोजिंग से 40 से 50 पॉइंट ऊपर। तो इस डेटा को ट्रैक करते हुए कल के दिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर कि हमारा मार्केट ओके जो हम लोगों ने यहाँ क्लोजिंग दी हुई है इसके आसपास यानी कि 30 से 40 पॉइंट गैप अप ओपन हो सकता है या ऑलमोस्ट यहाँ से फ्लैट ओपनिंग दिखा सकता है आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में। ठीक है, तो उस हिसाब से हम यहाँ कंसिडर करते हैं एज एन जैसे गैप अप एंड फ्लैट के हिसाब से। तो यहाँ जैसे हम देखते हैं अगर आवरली टाइम फ्रेम पर हम लोग यहाँ देखते हैं तो ये देखते हैं सबसे पहले प्रीवियस डे में मार्केट ने क्या किया। ओके, तो यहाँ ऑलरेडी मैंने जैसे देखिए दोस्तों ये ऑलरेडी यहाँ ड्रॉ किया हुआ है कि प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ देखते हैं तो मार्केट ने यहाँ पर अच्छा खासा फॉल हमें देखने को मिला था पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में। मार्केट ने यहाँ फिर कंसोलिडेशन दिखाया एक ही रेंज के अंदर, तो यहाँ कहीं ना कहीं एक्यूमुलेट हुआ है मार्केट और एक रेंज के अंदर अंदर यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिली हुई है। ओके, तो इन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए हम हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे आने वाले ट्रेडिंग सेशंस के लिए। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर अगर टॉप टू बॉटम का फिबो लगा करके देखते हैं तो एक बार हम लोगों के पास जो लेवल निकल के आता है, मैं Nifty50 को पहले डिस्कस कर रहे हैं तो Nifty50 के हिसाब से तो देखते हैं यहाँ पर प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से यहाँ पर मार्केट ने जो रिजेक्शन फेस किया है ऑलमोस्ट 23.6% के जोन के आसपास से रिजेक्शन फेस किया हुआ है यानी फ्राइडे वाले ट्रेडिंग सेशंस में। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या हो गया दोस्तों, एक तो ये रेंज, ओके, इस रेंज के अंदर अंदर जब तक मार्केट है तब तक हम लोगों को यहाँ पर कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करानी है। मैं इसको थोड़ा डार्क कर देता हूँ इस वाली रेंज को, क्योंकि इसका हाई और इसका लो हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में। ठीक है, मार्केट अच्छा खासा फॉल हुआ, फॉल होने के बाद में मार्केट है तो नहीं है कि हमेशा वन डायरेक्शन मूव करे, मूव करे, फॉल होगा मार्केट देन रिट्रेसमेंट दिखाएगा, अगेन फॉल होगा देन रिट्रेसमेंट दिखाएगा। मार्केट का यही नेचर होता है एज इन Price Action के हिसाब से। अगर मार्केट को अपसाइड में जाना है तो मार्केट अप जाएगा, देन डिप लगाएगा, देन हाई लगाएगा, then dip, then high. Market इस हिसाब से मोमेंटम दिखाता है, ना कि डायरेक्ट वन डायरेक्शन मूव दिखाता है अपसाइड में या डाउन साइड में। ओके, तो इस सिनेरियो को यहाँ पर ध्यान में रखते हम मंडे के दिन का अपना प्लान करेंगे। ओके, तो बात करते हैं Nifty50 की। तो यहाँ पर हम लोगों को अपने डेटा को देखते हुए, ग्लोबल डेटा को यहाँ ट्रैक कर रहे हैं कि मार्केट ओपन हो सकता है यहाँ पर 350 के लेवल के आसपास। ऑलमोस्ट यहाँ हम फ्लैट कंसिडर कर रहे हैं मार्केट की ओपनिंग। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है या इससे थोड़ा गैप अप ओपन होता है तो हम वेट करेंगे सबसे पहले इस रेंज के ब्रेकआउट का। अगर यहाँ से हमें इस रेंज का यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है, मार्केट सस्टेन करता है, ओके, तो हम क्या कर सकते हैं, मैं यहाँ पर दोस्तों बाइंग के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा, बट लेकिन ठीक है, एज एन Price Action के हिसाब से अगर हम लोगों को यहाँ पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है, ऑलमोस्ट किस लेवल के आसपास से हम लोग देख रहे हैं, ये हाई है यहाँ पर, यानी कि 385 का, यानी कि 390 के ऊपर पर हम लोगों को बाइंग का लेवल मिला, राउंड ऑफ में लेते हैं तो 400 का, 15,400 में हम बाई करते हैं तो हम लोगों को टारगेट क्या मिलता है, टारगेट फर्स्ट टारगेट मिलता है दोस्तों 38.2% का रिजेक्शन लेवल। तो हम क्या इतने से पॉइंट के लिए यहाँ अपनी रिस्क लेकर के करेंगे, क्योंकि market already fall down trend में चल रहा है, थोड़ा रिट्रेस दिखा करके अगेन डाउन साइड में आ सकता है, तो हम इस लेवल पर बाइंग नहीं करेंगे, हम सिंपल वेट करेंगे कल के ट्रेडिंग सेशन में किस बार कि मार्केट यहाँ से अपसाइड में आए या तो 38.2% के लेवल के आसपास से, ओके, कौन से लेवल, इस लेवल के आसपास fifty five, fifteen thousand four fifty या फोर फोर्टी के लेवल के आसपास से अगर यहाँ से रिजेक्शन फेस करता है और डाउन साइड में हमें ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ से शॉर्ट साइड के लिए प्लान करेंगे। अगर यहाँ से रिजेक्शन नहीं देता तो हम वेट करेंगे एटलीस्ट 50% के लेवल के आसपास का। ओके, तो हमें 38.2% के लेवल पर यहाँ पर डबल टॉप पैटर्न है यहाँ पर बनाते हुए मार्केट का ब्रेक डाउन का वेट करना है छोटे टाइम फ्रेम पर। वहीं 50 अगर यहाँ नहीं मिलता है और रिट्रेस कर जाता है अपसाइड में तो 50% के लेवल के आसपास में कंफर्मेशन के हिसाब से हम लोग यहाँ से शॉर्ट करेंगे। कंफर्मेशन क्या क्या हो सकती है हम लोगों को, या तो किसी ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन या मार्केट यहाँ से डबल टॉप बनाते हुए कोई छोटा ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ से शॉर्ट कर सकते हैं ईजिली हमारे यहाँ से Nifty50 को। और टारगेट क्या प्लान कर सकते हैं, टारगेट हम प्लान कर सकते हैं अगर हम यहाँ से 550 के लेवल से करेंगे तो फर्स्ट टारगेट हम ये जो बॉटम है इस रेंज के आसपास का हम टारगेट प्लान कर सकते हैं इजीली। और 40 से 50 पॉइंट की हम यहाँ पर रिस्क रखेंगे, कोई बड़ी रिस्क नहीं रखेंगे, इससे ज़्यादा रिस्क नहीं रखेंगे Nifty50 में। ओके, तो ये हो गया हमारा Nifty50 में कल के दिन अगर गैप अप या फ्लैट ओपन होता है, मार्केट अप साइड में मूव करता है तो। Then अगर इसके बाद मार्केट अगर यहाँ पर मान लो गैप डाउन ओपनिंग दिखाता है तो हमें किस हिसाब से प्लान करना है वो भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। ओके, सिंपल दोस्तों, अगर मार्केट कल के दिन गैप डाउन ओपनिंग दिखाता है तो अगर इस रेंज को यहाँ से ब्रेक कर देता है, कल का जो यहाँ इस बॉडी का जो लो है इसको यहाँ से ब्रेक कर देता है डाउन साइड में और सस्टेन कर जाता है, यानी कि राउंड ऑफ नंबर ले लेते हैं 15,200 के नीचे नीचे सस्टेन करता है तो हम यहाँ से इसको शॉर्ट साइड के लिए प्लान करेंगे Nifty50 को। ओके, तो ये हम लोगों का यहाँ पर हो जाएगा शॉर्टनिंग के लेवल। वहीं अगर हम इसको बड़े टाइम फ्रेम पर देखते हैं तो टारगेट क्या हो जाएगा, टारगेट हम दोस्तों इसमें आराम से शॉर्टिंग के हिसाब से अपना टारगेट प्लान कर सकते हैं। इसमें छोटे छोटे टारगेट के हिसाब से, इंट्राडे के हिसाब से हम पहला टारगेट हम लगा देंगे इस रेंज के आसपास का। ओके, क्योंकि यहाँ पर भी मार्केट ने प्रीवियस हिस्ट्री में विक्स बनाते हुए रिजेक्शन फेस किया हुआ है, तो हम इन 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 लेवल्स का हम अपना टारगेट लगा देंगे, यानी फिफ्टीन थाउजेंड से लेकर के लेकर के 50 तक के लेवल के आसपास का ऑलमोस्ट हम यहाँ से आराम से 200 के लेवल से शॉर्ट करते हैं तो इजीली हम लोगों को 100 से 150 पॉइंट इंट्राडे में इजीली ग्रैब हो जाएंगे आने वाले ट्रेडिंग सेशन में। ओके दोस्तों, तो ये हो गया हम लोगों का Nifty50 का एनालिसिस। बात करते हैं हमारे फेवरेट NiftyBank की। ओके, तो NiftyBank के चार्ट को अगर हम यहाँ देखते हैं तो कल के दिन अगर Nifty50 यहाँ से 30-40 पॉइंट गैप अप ओपनिंग दिखाएगा या फ्लैट ओपनिंग दिखाएगा तो हम उस हिसाब से कंसिडर करेंगे कि यहाँ से हमारे NiftyBank में भी 100 से 150 पॉइंट के आसपास की गैप अप ओपनिंग होगी। और साथ के साथ में अगर फ्लैट होता है तो इसी लेवल के आसपास यानी कि 857 है तो हम मान सकते हैं यहाँ से 32,900 के लेवल के आसपास यहाँ से कहीं ओपनिंग देखने को मिल सकती है। ओके, तो हमें क्या करना है, फ्लैट ओपन होगी तो क्या हम बाई करेंगे? मान लो फ्लैट ओपन होने के बाद में मार्केट थोड़ा अपसाइड में भी आता है तो क्या हम यहाँ से बाई करें? बिल्कुल नहीं करेंगे हम बाई। क्यों? क्योंकि यहाँ 900 के लेवल के आसपास हमें मान लो मार्केट ओपन होते दिखता है तो आगे राउंड ऑफ नंबर बैठा दोस्तों यहाँ पर 33,000 का। तो क्या 33,000 एक राउंड ऑफ नंबर है अच्छा खासा, तो यहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। एक तो ये साइकोलॉजी के हिसाब से हम लोगों का प्लान हो गया। ओके, दूसरा क्या प्लान होगा, अगर मान लो फ्लैट होकर के अप साइड में जाता है तो दूसरा प्लान क्या होगा, हम लोग हम सिंपल यहाँ से ड्रॉ करेंगे एक फिबो का लेवल। हम यहाँ से बाइंग साइड के लिए नहीं देखेंगे, बाइंग साइड को हमें अवॉइड करना है। तो देखिए प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में इसने 38.2% के लेवल से रिजेक्शन फेस किया हुआ है। हमने जहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन फॉल किया वहाँ से फिबो लगा करके देखते हैं। अब इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल बैठता है दोस्तों, वो बैठता है 33,027 यानी कि 50% का रिजेक्शन लेवल। और यहाँ राउंड ऑफ नंबर भी क्या बैठा दोस्तों, 33,000। तो 33,000 से 50 पॉइंट ऊपर या 100 पॉइंट ऊपर से मार्केट रिजेक्शन फेस कर सकता है। तो हम इस पॉइंट को ध्यान में रखेंगे 50% के रिजेक्शन लेवल को। मार्केट यहाँ से फ्लैट होता है, गैप अप होता है और यहाँ तक कहीं आता है तो यहाँ पर हमें वेट करना है छोटे टाइम फ्रेम पर किस चीज़ का, यहाँ से रिजेक्शन का। और अगर यहाँ से ब्रेकडाउन देता है छोटे टाइम फ्रेम पर या डबल टॉप पैटर्न बनाते हुए ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ से शॉर्ट करेंगे और टारगेट प्लान कर देंगे इस वाले जोन के लोग जहाँ पर मार्केट ने प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में कंसोलिडेशन देखा है। इतना अच्छा फॉल दिखाने के बाद मार्केट एक ही रेंज के अंदर रेंज बाउंड होते रहा था। मैंने फ्राइडे वाले मार्केट एनालिसिस वीडियो में भी आप लोगों के साथ में ये चीज़ डिस्कस की हुई है। तो सिंपल ये प्लान ऑफ एक्शन रहेगा, हम बाइंग साइड के लिए नहीं देखेंगे, सिर्फ और सिर्फ शॉर्टिंग साइड के लिए देखेंगे क्योंकि मार्केट अभी भी मेजर डाउन ट्रेंड में है। ओके, दूसरा यहाँ 50% के लेवल को मैं यहाँ से आप लोगों को शॉर्टिंग के लिए क्यों देख रहे हैं, क्योंकि अगर हम यहाँ देखते हैं तो ये देखिए ये एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल था, प्रीवियस हिस्ट्री में सपोर्ट लेवल था बैंक निफ्टी के लिए। तो अब इस जोन के आसपास से मार्केट रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, जो कि यहाँ पर लेवल बैठा 33,100 के लेवल के आसपास का बॉटम। तो सिंपल हम यहाँ से मार्केट का वेट करेंगे कि मार्केट गैप अप ओपन होता है या फ्लैट ओपन होता है, मार्केट अपसाइड में आने देंगे। बिल्कुल यहाँ से मार्केट जैसे अपसाइड में आएगा तो इस लेवल के आसपास हम शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी का वेट करेंगे। इसके अपोजिट अगर कल के दिन market flat to down open होता है तो हम क्या करेंगे, सिंपल दोस्तों हम लोगों का इसमें क्या प्लान ऑफ एक्शन रहेगा, हम यहाँ से सबसे पहले तो ये जो मार्केट ने एक्युमुलेशन किया था प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में, ओके, इस रेंज के अंदर अंदर मार्केट जो घूमता रहा था, इस रेंज को हम ब्रेक होने का वेट करेंगे। ओके, फ्लैट होता है, गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पर एक देखिए मार्केट ने क्या किया हुआ, सिंपल एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाता हूँ आप लोगों को। तो एक ये वाली ट्रेंड लाइन और यहाँ से ये वाली एक ट्रेंड लाइन, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं ये वाली ट्रेंड लाइन से हम लोगों को एक पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है, बहुत ही प्यारा सा, ठीक है ना। तो इससे आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि हम लोग यहाँ से सिर्फ बाइंग साइड के बजाय हम शॉर्टिंग साइड के लिए देखें। तो ये हो गया एक तरह से मार्केट का डाउन ट्रेंड, यहाँ से ये हो गया इसका ये फ्लैग। तो कहीं ना कहीं यहाँ से मार्केट बेयरिश फ्लैग पैटर्न बनाते हुए मार्केट आ रहा है और ये जैसे जैसे नैरो होगा, जैसे इस ट्रेंड लाइन को डाउन साइड में ब्रेक करता है तो हमें यहाँ से शॉर्टिंग साइड के लिए देखना है। मार्केट अच्छा खासा यहाँ से फॉल हो सकता है और हम लोग यहाँ से शॉर्टिंग के लिए प्लान करेंगे। सिंपल क्या टारगेट एंड क्या स्टॉप लॉस रहेगा दोस्तों? सिंपल हम लोगों की जो यहाँ पर एंट्री रहेगी शॉर्टिंग साइड के लिए वो हम रख सकते हैं ऑलमोस्ट इस जोन के नीचे नीचे, यानी कि 32,500 के नीचे हम इसको शॉर्ट करेंगे। टारगेट सिंपल फर्स्ट टारगेट कहाँ का प्लान कर देंगे, इस वाले लो का। तो आराम से हम लोगों को यहाँ से 200 पॉइंट का टारगेट मिल जाएगा। स्टॉप लॉस क्या प्लान कर देंगे, स्टॉप लॉस हम रखेंगे यहाँ से मैक्सिमम 150 पॉइंट का, यानी कि हम यहाँ से 130 से 150 पॉइंट का हम अपना स्टॉप लॉस रखेंगे। एंड उसके अपोजिट हम लोगों को 200 पॉइंट का टारगेट आराम से यहाँ देखने को मिल सकता है। 500 के लेवल पर हम इसको शॉर्ट करने का प्लान कर रहे हैं और यहाँ का लो है 295 के आसपास का। ओके, तो आराम से हम लोगों को 200 पॉइंट के आसपास टारगेट मिल रहा है। इसके अपोजिट बड़ा टारगेट कैसे प्लान कर सकते हैं हम इसमें, सिंपल ये जो ट्रेंड लाइन, ये वाली जो विक है इसके लो के आसपास, यानी कि यहाँ पर 33,100 के लेवल के नीचे, यानी 200 के नीचे का हम और एक और नेक्स्ट टारगेट प्लान कर सकते हैं। इसके अपोजिट जो मार्केट का जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल बैठा है दोस्तों वो बैठता है ये वाला जोन, ठीक है ना, सॉरी ऊपर हो गया है, इस वाले जोन के आसपास। तो ये हम लोगों का फाइनल अल्टीमेट टारगेट हो सकता है। मार्केट ने जिस हिसाब से यहाँ से डाउन साइड में रैली की हुई है तो अब यहाँ से मार्केट इस लेवल को यहाँ पर रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है। तो सिंपल ये हमारा प्लान ऑफ एक्शन रहेगा NiftyBank में। तो बाइंग साइड को भी हमें अवॉइड करना है, सिर्फ शॉर्टिंग साइड के लिए अपॉर्चुनिटी देखनी है। क्यों? क्योंकि मार्केट जो है दोस्तों अभी मेजर डाउन ट्रेंड में चल रहा है। तो हो सकता है मार्केट जिस हिसाब से यहाँ से फॉल हुआ है, थोड़ा रिट्रेसमेंट रिट्रेसमेंट देखा है, देन यहाँ से अगेन अपना जो डाउन ट्रेंड है उसको कंटिन्यू कर सकता है। ओके, बात करते हैं हम लोगों के कुछ स्टॉक्स की। तो हम मैंने यहाँ आप लोगों के लिए कुछ स्टॉक्स फिल्टर आउट किए हैं, वो देख लेते हैं हम लोग। आते हैं इंडेक्स के स्टॉक्स पर। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं हम लोग आईटीसी के चार्ट की, ठीक है ना। अगर आईटीसी को मैं आप लोगों को छोटे टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ, सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं आवरली टाइम फ्रेम पर। अगर आवरली टाइम फ्रेम पर हम लोग यहाँ देखते हैं तो देखिए मार्केट ने यहाँ पर, ठीक है, एक रेंज है ये वाला सपोर्ट लेवल, इस सपोर्ट लेवल को यहाँ से ब्रेक कर दिया है और कल के ट्रेडिंग सेशन में एंड ऑफ द डे पे इसने इसको यहाँ पर रिटेस्ट भी किया है। देखिए कल के दिन गैप अप गैप डाउन खुला मार्केट, गैप डाउन खुलने के बाद में अच्छी खासी अप रैली की है। और ये वाला जो सपोर्ट लेवल था इसको मैं थोड़ा छोटे टाइम फ्रेम पर और आप लोगों को अगर यहाँ दिखाता हूँ पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर तो ये चीज़ क्लियर होगी आप लोगों को। ये देखिए ये एक मार्केट का सपोर्ट लेवल, इस सपोर्ट लेवल को मार्केट ने यहाँ से ब्रेक करने के बाद में रिटेस्ट किया हुआ है। तो हमारे पास में इसमें क्या अपॉर्चुनिटी बनती है दोस्तों, हमारे पास इसमें दोनों साइड की अपॉर्चुनिटी बनती है। कौन कौन सी, हम सबसे पहले इसमें देख लेते हैं शॉर्टिंग साइड की अपॉर्चुनिटी, ठीक है ना। चलो ठीक है, सबसे पहले बाइंग का देख लेते हैं। ऑलरेडी हम लोगों ने ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है उस हिसाब से। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है, ठीक है ना। अभी मार्केट का ट्रेंड जो है वो डाउन ट्रेंड है, बट लेकिन हम यहाँ से बाइंग साइड का सबसे पहले देख लेते हैं। अगर हमें बाई करना है आईटीसी को तो सबसे पहले इस जोन को और इस ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट का वेट करना होगा आने वाले ट्रेडिंग सेशन में। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करते हुए इस जोन को ब्रेक कर देता है, जो कि यहाँ पर लेवल बैठ रहा है ऑलमोस्ट यहाँ से 265 के लेवल का, तो 265 के लेवल को ब्रेक करता है तो हम यहाँ से इजीली अपना एंट्री एग्जीक्यूट करा देंगे। स्टॉप लॉस कहाँ रख देंगे, स्टॉप लॉस रख देंगे हम इस सपोर्ट लेवल के लो के नीचे का। टारगेट क्या प्लान कर देंगे, टारगेट सिंपल हम इस रेंज का आएगा, तो आराम से हमें यहाँ से 2.5 का आर आर रेशियो का टारगेट एक्सेप्ट करने को मिल सकता है आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में। तो ये हम लोगों का बाइंग का, अगर मार्केट यहाँ से अपसाइड में आता है तो। इसके अपोजिट दोस्तों, अगर कल के दिन मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, जिस हिसाब से मार्केट ने Price Action बनाया हुआ इस लेवल को यहाँ से रिटेस्ट कर दिया है। रिटेस्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, सिंपल एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखेंगे, ये वाली ट्रेंड लाइन। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को डाउन साइड में ब्रेक करता है तो हम यहाँ से इसको शॉर्टिंग साइड के लिए प्लान करेंगे। हम लोगों का जो शॉर्टिंग का लेवल होने वाला वो होगा इसमें 260 के नीचे नीचे, ठीक है ना। और अगर हम सेफ साइड में रखते हैं तो ठीक है, 262 के लेवल के आसपास हम अपना जो शॉर्टिंग का लेवल यहाँ पर प्लान कर देंगे। एंड टारगेट क्या प्लान कर देंगे, टारगेट रख देंगे हम यहाँ पर, ये फर्स्ट टारगेट हो जाएगा यहाँ पर ये वाला। तो हम लोगों का क्या आर आर रेशियो बैठ सकता है यहाँ पर, अगर हम इसको सेल करते हैं ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास, तो स्टॉप लॉस रहेगा ये वाला जो स्विंग हाई है ये हम लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट रहेगा जो लास्ट डे का बॉटम था बॉडी का, वो हम लोगों का। तो यहाँ भी हम लोगों का आर आर रेशियो जो बैठा है दोस्तों आराम से 2.35 का आर आर रेशियो बैठा है इंट्राडे के हिसाब से। वहीं अगर हम इसको स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से देखते हैं शॉर्टिंग को, तो एक्चुअली स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से हम लोगों के पास में इसमें टारगेट आराम से बैठ जाएंगे इस वाले लेवल के आसपास का, जो कि बैठ रहा है यहाँ पर आ, देखते हैं 255 के एंड 50 के लेवल के आसपास का, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया हम लोगों का आईटीसी का। ओके, इसके अलावा हम लोगों के बाद में HCL Tech, HCL Tech में भी दोस्तों सेम सिनेरियो यहाँ पर हम लोगों को बनते नजर आ रहा है। ओके, अगर मैं आप लोगों को इसको यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ, डेली टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर ये इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल, ठीक है, इसको हम बड़े टाइम फ्रेम पर ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, अब इसको हम देखते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर, ठीक है ना। अब ये देखिए, ये सपोर्ट लेवल मार्केट ने प्रीवियस हिस्ट्री में देखा हम लोगों ने, यहाँ से सपोर्ट था, अगेन मार्केट अप गया, सपोर्ट लिया, अगेन अप गया और फाइनली इसने इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर दिया है, ठीक है। इसको हम छोटे छोटे टाइम फ्रेम पर और देखते हैं तो हमें यहाँ चीज़ें ज़्यादा क्लियर होते हुए नजर आएंगी, ठीक है। अब मार्केट ने किया क्या है, सिंपली ये देखिए यहाँ से इसने इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करने के बाद में यहाँ से अगेन इस जोन को यहाँ पर रिटेस्ट करने के लिए आया हुआ है, तो ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सिंपल इस लेवल के आसपास से अगर रिजेक्शन फेस करता है तो हम लोग यहाँ छोटे टाइम फ्रेम पर, अगर मैं यहाँ इसको छोट और छोटे टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ आप लोगों को, तो ये देखिए फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर तो हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखेंगे यहाँ पर शॉर्टिंग साइड के लिए। सिंपल यहाँ से एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखेंगे ये वाली। अगर मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करते हुए ये येलो कलर का जो जोन है यहाँ से यानी 970 960 के 8 के लेवल के आसपास से रिजेक्शन फेस करता है तो हम इसको शॉर्टिंग साइड के लिए प्लान करेंगे। अदरवाइज मार्केट अगर इस लेवल को यहाँ से मान लो ये फेक ब्रेकडाउन देते हुए मार्केट अगेन अब यहाँ से आया हुआ है, एक राउंडेड शेप पैटर्न बनाते हुए अगर इस लेवल को ब्रेक कर देता है, रिटेस्ट करता है, तो फिर हम यहाँ से 970 के ऊपर इसको बाई कर सकते हैं। तो मैंने हमारे यहाँ पर इसमें दोनों साइड की अपॉर्चुनिटी बनी हुई है, बाइंग साइड की और सेलिंग साइड की। देखिए दोस्तों इसको बाइंग साइड का परफेक्ट लेवल हम लोगों के पास कौन सा हो सकता है, उसके लिए हम इसको देखते हैं अगेन यहाँ से थोड़े बड़े टाइम फ्रेम पर, ठीक है। ये देखिए एग्जैक्टली हम Price Action के हिसाब से बात करते हैं तो हम लोगों के पास में जो बाइंग का लेवल बैठता है वो बैठता है, ये देखिए सेम इसी लेवल के आसपास का बैठ रहा है, 970 के लेवल के आसपास का, क्योंकि ये जो मेजर ट्रेड लाइन है इसको मार्केट ने ब्रेक करने के लिए काफ़ी टाइम पे ट्राई किया हुआ है। रिटेस्ट किया, रिटेस्ट किया, रिटेस्ट किया, यहाँ ब्रेक गैप अप के साथ में इसको ब्रेक किया लेकिन सस्टेन नहीं हुआ, मार्केट फॉल हुआ और मेजर सपोर्ट लेवल को ब्रेक करते हुए अगेन इस जोन के आसपास आया हुआ है। अब अगर मार्केट इस लेवल, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है तो हम यहाँ से इसको बाइंग साइड के लिए प्लान कर सकते हैं, टारगेट इजीली लगा सकते हैं हम लोग इस लेवल का, इस लेवल का, और अगर हायर लेवल्स के हिसाब से एज एन स्विंग ट्रेडर्स के हिसाब से। तो अभी हमारे पास इसमें दोनों साइड की अपॉर्चुनिटी है। इंपॉर्टेंट लेवल क्या हम लोगों का, ये जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया येलो कलर का जो। ओके, अब हम लोगों के लिस्ट में नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों, वो है हम लोगों का इसमें बजाज फाइनेंस का। ओके, अगर हम बजाज फाइनेंस को यहाँ पर एनालिसिस करते हैं तो ये देखिए दोस्तों बजाज फाइनेंस ने यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम पर ये देखिए मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ एक इंपॉर्टेंट सब लेवल इसका, ठीक है ना। मार्केट ने इस इंपॉर्टेंट लेवल को यहाँ से ब्रेक कर दिया है अगर डेली टाइम फ्रेम पर हम इसको यहाँ पर देखते हैं। ओके, इसके साथ साथ ही अगर मैं यहाँ आप लोगों को एक फिबो का लेवल ड्रॉ करके दिखाता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर ये देखिए मार्केट ने कहाँ सपोर्ट लिया हुआ है एग्जैक्टली। अगर फिबो का लेवल ड्रॉ करते हैं तो एग्जैक्टली देखिए दोस्तों मार्केट ने 50% के लेवल के आसपास यहाँ पर क्लोजिंग दी हुई है इस ट्रेडिंग सेशन में। तो हम इस क्या करते हैं, इस सपोर्ट लेवल को थोड़ा और नीचे ले आएंगे, ठीक है ना। तो इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करते हुए मार्केट ने अगेन इसी सपोर्ट लेवल को यहाँ पर रिटेस्ट किया हुआ है। अब आते हैं थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पर, चीज़ें थोड़ी क्लियर होगी इसमें, तो आते हैं इसके आवले टाइम फ्रेम के हिसाब से। आवले टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर हम यहाँ देखते हैं तो ये देखिए यहाँ पर इसने इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद में इसने यहाँ पर इसको रिटेस्ट किया हुआ है, रिटेस्ट करने के बाद में क्लोजिंग ऑलमोस्ट वही 50% के लेवल के आसपास यहाँ पर दी हुई है। तो हम लोगों के बाद बजाज फाइनेंस में यहाँ पर जो सिनेरियो बन रहा है दोस्तों वो बन रहा है, यहाँ पर मार्केट ने फॉल हुआ, डिप लगाया, अगेन डिप लगाया, तो डबल बॉटम बनाते हुए 50% के लेवल के आसपास यहाँ से मार्केट ने अभी यहाँ पर अपनी क्लोजिंग दिखाई हुई है बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से। अब छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से हम लोगों का क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए, सिंपल यहाँ से ये डबल बॉटम बनाया हुआ मार्केट ने, तो सिंपल हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखेंगे और इस ट्रेंड लाइन के आसपास से मार्केट ने देखिए रिजेक्शन फेस किया हुआ है। तो यहाँ से डबल बॉटम बनाते हुए मार्केट अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है और इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर जाता है, कौन से लेवल की बात कर रहा हूँ मैं ट्रेडर्स, इसमें मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर यानी कि ट्वेल्व थाउजेंड एंड सिक्सटी के लेवल के ऊपर सस्टेन करता है, फिफ्टी के लेवल के ऊपर, तो हम इसको यहाँ से बाई करेंगे। ट्वेल्व थाउजेंड फिफ्टी के लेवल के ऊपर हम इसको बाई करेंगे। And target and stop loss क्या रखेंगे, स्टॉप लॉस सिंपल रख देंगे दोस्तों हम लोग इसमें। ये जो आज का क्लोजिंग है इस लेवल के यानी ग्यारह सात सौ के आसपास का। एंड टारगेट क्या प्लान कर देंगे, टारगेट हम यहाँ प्लान कर देंगे ये स्विंग हाई के आसपास का। तो हम लोगों का आर आर रेशियो क्या बैठ सकता है यहाँ पर बाइंग साइड के हिसाब से, सिंपल यानी कि हम लोगों का वन रेशियो वन के, सॉरी वन रेशियो वन नहीं, हम लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा इस लेवल के आसपास का। तो वन पॉइंट थ्री का आर आर रेशियो हम लोगों का आराम से बैठ सकता है बजाज फिनसर्व में। ओके, इसके अपोजिट अगर मार्केट यहाँ से डबल बॉटम बनाते अपसाइड में आएगा तो फाइनल टारगेट रहेगा हम लोगों का ये वाला स्विंग हाई का। तो आराम से हम यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए करते हुए आराम से ये टारगेट भी आराम से अचीव कर सकते हैं 950 के target as an swing trader और इंट्राडे के हिसाब से मैंने आप लोगों को बजाज फिनसर्व का यहाँ एनालिसिस दिखाया हुआ बाइंग साइड के लिए हमको किस हिसाब से देखना है। ओके, इसके बाद हम लोगों का जो स्टॉक है दोस्तों वो है भारती एयरटेल, ठीक है ना। अगर भारती एयरटेल को यहाँ आप लोगों को मैं दिखाता हूँ डेली टाइम फ्रेम पर, तो देखिए दोस्तों मार्केट ने एक इंपॉर्टेंट लेवल पर आके खड़ा हुआ है। ये मार्केट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है ना। प्रीवियस हिस्ट्री के हिसाब से हम लोग देखते हैं तो ये एक मेजर सपोर्ट लेवल है भारती एयरटेल का। अब मार्केट अगेन घूम फिर करके इस लेवल को यहाँ से मल्टीपल टाइम पर टेस्ट किया, one time, two time, three, four और फाइव, यानी डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से यहाँ इसने फाइव फिफ्थ टाइम पे इस लेवल को यहाँ पर टेस्ट किया हुआ है। और लास्ट के प्रीवियस सेशन के हिसाब से देखते हैं तो वॉल्यूम से यहाँ पर अच्छे खासे आए हुए हैं। तो हम लोगों का क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए इसमें, इसके लिए हम देखो हमको थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पर आते हैं। ओके, आवले टाइम फ्रेम पर देखते हैं तो ये देखिए यहाँ पर एग्जैक्टली उसी लेवल के आसपास जो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में जो था प्रीवियस हिस्ट्री में, यानी सात मार्च के आसपास ये लो था, उसी लो के आसपास से मार्केट ने लो लगाते हुए यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है। तो अब हम क्या प्लान करेंगे इसमें भारती एयरटेल में, हम आते हैं थोड़ा छोटे टाइम फ्रेम पर, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर। हम लोगों का अब क्या प्लान रहेगा, जिस हिसाब से मार्केट इस लेवल को मल्टीपल टाइम पर टेस्ट कर चुका है सपोर्ट टेबल को, तो हम लोगों की प्रायोरिटी रहेगी शॉर्ट करने की, कहाँ पर, इस लेवल के नीचे नीचे, कहाँ जो कि बैठ रहा है ये लो, यानी सिक्स थर्टी एट के लेवल के नीचे नीचे हम इसको शॉर्ट करेंगे। और टारगेट क्या रखेंगे, टारगेट हम डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से हम यहाँ पर लगाएंगे। क्या लगा देंगे हम टारगेट, यहाँ पर टारगेट लगाएंगे, हमारा फाइनल टारगेट होगा इस वाले जोन का, ओके, जो कि बैठ रहा है फाइव नाइन्टी एट नाइन्टी सेवन के लेवल के आसपास का, यानी कि सिक्स थर्टी एट के लेवल पे हम इसको शॉर्ट करेंगे। ओके, और टारगेट लगा देंगे यहाँ का। स्टॉप लॉस कहाँ का प्लान कर देंगे, स्टॉप लॉस हम प्लान कर देंगे यहाँ पर सिक्स सेवेंटी के लेवल के आसपास का, यानी कि यहाँ से हम लोग ऑलमोस्ट चालीस पॉइंट के आसपास के रिस्क रखेंगे। इसके अपोजिट हम लोगों का टारगेट भी यहाँ से चालीस से पैंतालीस पॉइंट के पचास पॉइंट के आसपास का हम लोगों का टारगेट मिल सकता है। और फाइनल टारगेट रहेगा हम लोगों का इस वाले स्विंग हाई का, जो कि यहाँ से मार्केट सपोर्ट ले सकता है, क्योंकि यहाँ इस सपोर्ट टेबल को यहाँ से मल्टीपल टाइम पे यहाँ रिटेस्ट किया हुआ है, तो हम लोगों के इसमें प्रायोरिटी रखनी है शॉर्टिंग साइड की। इसके अपोजिट अगर हम लोग इसको बाइंग साइड के लिए देखते हैं तो बाइंग साइड के लिए कैसे प्लान करना हम लोगों को भारती एयरटेल को, तो दोस्तों ये जो ट्रे ये जो स्टॉक्स मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, यहाँ से मैं बाइंग और शॉर्टिंग दोनों साइड से बता रहा हूँ, इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से। अगर हम बड़े टाइम के हिसाब से हम इसको एनालिसिस कर रहे हैं तो मानिए हम लोग इसको स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से देख रहे हैं। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर ब्रेकआउट दे देता है, यानी कि आवले टाइम फ्रेम के हिसाब से हम लोगों को ये ट्रेंड लाइन मिल रही है, यहाँ से इसको मल्टीपल टाइम पर रेजिस्टेंस फेस किया हुआ है। अगर कल के दिन या आने वाले वीक में यहाँ से अगर भारतीय एयरटेल का हम लोगों को इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट मिलता है तो हम इसको यहाँ से बाई करेंगे। और बाई करने के हिसाब से हम लोगों का मान लो अगर बाइंग का लेवल मिलता है ऑलमोस्ट एवरेज ऑन करते हैं इस लेवल के आसपास, तो फर्स्ट टारगेट प्लान कर देंगे हम लोग इस लेवल के आसपास का, सेकंड ये एंड फाइनल टारगेट रहेगा हम लोगों का एज एन स्विंग ट्रेडर के हिसाब से। तो इंट्राडे एंड स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से हम लोग यहाँ से एंट्री लेंगे इस लेवल के आसपास एंड स्टॉप लॉस रखेंगे हम लोग सिंपल इस जोन के आसपास का। तो ये हो गया हम लोगों का भारतीय एयरटेल का। ओके दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोगों ने यहाँ डिस्कस किया Nifty 50 and bank Nifty and यहाँ कुछ स्टॉक्स का मैंने आप लोगों के साथ में यहाँ पर कुछ levels, important levels and direction आप लोगों के साथ में शेयर की हुई है। I hope आप लोगों को मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर पाया हूँ। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you दोस्तों।